नमस्कार, Prabhasakshi Podcast में आप सभी का स्वागत है। आज के इस Podcast में बात करेंगे कि दिल्ली में कर्नाटक के कांग्रेस नेताओं का प्रदर्शन, सिद्धारमैया ने केंद्र सरकार पर लगाया बड़ा आरोप। तो आइए सुनते हैं आज के इस Podcast को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर ले ताकि आप रोज़ ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण Podcast सुन सकें। जंतर-मंतर पर कर्नाटक कांग्रेस का विरोध। कम कर हस्तांतरण और गैर-आनुपातिक संसाधन वितरण जैसे मुद्दों को लेकर आज केंद्रीय नेतृत्व के खिलाफ कर्नाटक कांग्रेस के नेताओं द्वारा दिल्ली के जंतर-मंतर पर चलो दिल्ली विरोध प्रदर्शन का आह्वान किया गया है। विरोध प्रदर्शन पर कर्नाटक के सीएम सिद्धारमैया ने कहा कि हमें उम्मीद है कि सरकार हमारा विरोध सुनेगी और हमारा मुख्य इरादा राज्य के और कन्नड़ लोगों के हितों की रक्षा करना है। उन्होंने कहा कि जहां तक टैक्स कलेक्शन की बात है तो कर्नाटक दूसरे नंबर पर है और महाराष्ट्र एक नंबर पर है। दरअसल इस साल कर्नाटक टैक्स के रूप में चार लाख तीस हजार लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का योगदान दे रहा है। अगर हम टैक्स के रूप में 100 रुपए इकट्ठा करते हैं तो इसे भारत सरकार को देते हैं तो हमें केवल 12 या 13 रुपए ही वापस मिल रहे हैं। डिप्टी सीएम डी के शिवकुमार ने कहा कि कर्नाटक इस देश का सबसे ज्यादा राजस्व देने वाला दूसरा सबसे बड़ा राज्य है। हम अपना अधिकार मांग रहे हैं, हम अपना हिस्सा मांग रहे हैं। हम यहाँ यह देखने के लिए आए हैं कि हम सभी यहाँ कर्नाटक के लोगों के लिए लड़ रहे हैं। कर्नाटक के मंत्री और कांग्रेस नेता दिनेश गुंडूराव ने कहा कि हमने इस सूखे की अवधि को दौरान हमारी मदद करने के लिए भारत सरकार से बार-बार गुहार लगाई है। वे हमारे प्रति पूरी तरह से उदासीन रहे हैं। हमें एक रुपया भी नहीं दिया गया है। नहीं मिल रही सूखा राहत राशि। कर्नाटक के मंत्री प्रियांक खड़गे ने कहा कि हम करों के हस्तांतरण, सूखा राहत राशि जो प्रदान नहीं की गई है, पर कन्नडिगाओं के हितों की रक्षा के लिए यहाँ हैं। उन्होंने कहा कि यहाँ चार पांच मांगे हैं। करों का बंटवारा, हमें सूखा राहत राशि नहीं मिल रही। केंद्र को समझना चाहिए कि कर्नाटक एक आर्थिक महाशक्ति है। इससे पहले कर्नाटक सरकार ने केंद्रीय करों में राज्य की हिस्सेदारी के मुद्दे पर केंद्र को घेरा है। मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने सोमवार को कहा कि केंद्रीय अनुदान में कमी के कारण पंद्रहवें वित्त आयोग के तहत पांच साल के दौरान राज्य को कुल एक दशमलव आठ सात लाख करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। उन्होंने इस विसंगति को दूर करने का आग्रह किया है। साथ ही मुख्यमंत्री ने यह साफ किया है कि वह या उनकी सरकार गरीब या विकास में पिछड़े उत्तरी राज्यों का अधिक धन देने के खिलाफ नहीं है। आज के लिए इतना ही। अगले Podcast में किसी और मुद्दे पर देंगे आपको विस्तृत जानकारी। तब तक के लिए जुड़े रहें Prabhasakshi के साथ।